अब आप सोच रहे होंगे कि हम भोजपूरी क्यों बोल रहे हैं तो हम भोजपूरी इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये ट्रेंड में है आईपेल के 16 सीजन का रोमांच शुरू हो चुका है इस टूनमेंट में अब तक कुल साथ मुकाबले भी खेले जा चुके हैं जिससे क्रिकेट के प्रशन सक काफी रोमांचित हैं आईपेल 2023 में फैंस को गेंद और बल्ले का रोमांच तो देखने को ही मिल रहा है लेकिन कई भाशाओं में हो रही कमेंटरी एंटेर्मेंट में चार चांद लगा रही है वैसे तो इंडियन प्रिमेर लीग की कमेंटरी हिंदी और अंग्रेजी के साथ 12 शेत्री भाशाओं में की जा रही है लेकिन महफिल लूटने में भोजपूरी भाशा सबसे एहम भूमिका निभा रही है दरसल आईपेल के इतिहास में पहली बार सभी मैचों का प्रसारण भोजपूरी भाशा में भी किया जा रहा है इससे पहले आईपेल की कमेंटरी सिर्फ 6 भाशाओं में की जाती थी लेकिन अब की बार जियो सिनमा पर आईपेल की कमेंटरी कुल 12 भाषाओं में की जा रही है हिंदी, अंग्रेजी, मराथी, तेलगू, तामिल और कन्नर जैसी भाषाओं में क्रिकेट की कमेंटरी सुन कर प्रशन्सक काफी खुश है लेकिन भोचपूरी का फ्लेवर उत्तर भारतियों को कुछ जादा ही लुबा रहा है ऐसे में लोग ये जानने के लिए काफी उत्सुक हैं कि आकिर भोचपूरी के कमेंटरों का नाम क्या है जो मनोरंजन को साथवे आसमान पर पहुँचा रही है तो आईए देखते हैं इनकी लिस्ट वैसे भोचपूरी कमेंटरी में रवी किशन भी जलवा भी खेर रहे है आईपिल 2023 की कमेंटरी का भोचपूरी में आनन्द ले रहे दर्शकों को बीज बीच में भोचपूरी अभीनेता और वीजेपी सांसत रवी किशन के द्वारा भी कमेंटरी सुनने का अवसर मिल रहा है भोचपूरी अभीनेता रवी किशन का कमेंटरी सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है जिसमें वो ई कहो मूफोडवा का जैसे फ्रेस का प्रयोग करते हुए दर्शकों का मनोरंजन कर रही है आपको बता दे रवी किशन जी ओ सिनमा पर नियमित कमेंटेटर नहीं है उन्होंने सांसर समेद अपनी अन्य जिम्यदारियों के चलते सिर्फ वीकेंट्स पर ही कमेंटरी करने का कॉंट्रैक्ट साइन किया है इस पर उनका कहना है कि पूरे देश में करीब 25 करोड लोग भोजपूरी बोलते हैं और समझते हैं इसलिए अपनी मात्रभाषा के प्रमोशन के लिए वो अपने करतव्यों का निर्वा कर रही हैं वैसे क्या आप भी भोजपूरी कमेंटरी के फैन हो चुके हैं अगर हां तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और फ्रिकेट से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले